की लड़ाई में। अच्छा ये मानिए, आज पाकिस्तान को आप बहुत प्यार करते हैं, मुझे पता है आप एक बहुत प्राउड पाकिस्तानी हैं। मैं पाकिस्तान पे हमला कर दूं और बोलूं कि आज से पाकिस्तान में मस्जिदें नहीं होंगी, आजानें नहीं दी जाएंगी, सिर्फ घंटी बजेंगी मंदिर की या चर्च की, तो आपको कैसा लगेगा?
डेफिनेट
आपको अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा?
डेफिनेटली मेरी आजादी को जब छीना जाएगा तो बुरा ही लगेगा।
तो हमारी आजादी अंग्रेजों ने पहले नहीं छीनी, हमारी आजादी हर उस आदमी ने छीनी आकर के जिसने कहा घंटी बंद कर दो, मंदिरों को तोड़ो, यहाँ पे दूसरी चीजों को लाओ और इन लोगों को इनके विश्वास की वजह से खत्म करो, यहाँ से इस बिलीफ को।
और
हमारी आजादी ब्रिटिशर्स ने नहीं छीनी है भाई, ब्रिटिशर्स से पहले हमारी आजादी छीन ली गई। हम कहते हैं भारत में जो भी बाहर की सभ्यता लेके आया और हमारी सभ्यता से बिना मिले, वो अगर हमारी सभ्यता का उसने नुकसान किया, उस पर अटैक किया, उसको बदलने की कोशिश की, उसको खत्म करने की कोशिश की, वो आक्रांता है, वो इन्वेडर है, वो हम में से नहीं है। बाहर के पारसी भी आए हमारे में, जब इस्लाम आया आपका ईरान में तो पारसीज भाग के इंडिया में आए, जोरोस्ट्रियन। वो आज हमारी हमारी जो डाइवर्सिटी है उसका पार्ट है। हमारी जो भारत की टोटल वेल्थ है, जो प्राइवेट वेल्थ है, उसमें वन फोर्थ वेल्थ एक कंपनी के पास है, उसका नाम है टाटा, और वो महोदय पारसी हैं। कोई उनसे नहीं पूछता कि आपका धर्म क्या है और ये तो पारसियों के इतना अमीर कैसे, इसकी इसका घर हड़प लो। बंबई का सबसे महंगा घर 175 करोड़ का, वो भाई साहब उनका है, और वो आदमी से कोई नहीं पूछता कि भाई तुम पारसी हो और तुमने, भाई वो अपने आप को इंडियन कहते हैं, बात खत्म। वो पारसी हैं नहीं है क्या है, ये उनका पर्सनल मैटर है भाई। वो इंडियन कहते हैं अपने आप को कि मैं इस धरती, भारत का मतलब भारत की धरती, भारत का मतलब आपका कोई भगवान नहीं है भारत, भारत धरती का नाम है। तो भारतीय धरती से जुड़ने वाले लोग हैं, अपनी मिट्टी से जुड़ने वाले लोग हैं, और ऊपर वो आकाश में किससे जुड़ रहे हैं वो उनकी मर्जी, हमें उससे मतलब नहीं है। वो अपने जड़ों से जुड़े हैं, जड़ से जुड़ने के बाद पेड़ कहाँ ऊपर कितना जाता है, किससे जुड़ जाता है, वो पेड़ की मर्जी है भाई, हम उसमें क्यों देखने जाए। तो शोएब जी, हमने आपको बताया, जैसे आपने कहा कि सर अगर आप हमारे यहाँ आकर के हमारी लाइफस्टाइल को अटैक करें, अब हम आपको इसलिए मारे कि आप मुसलमान हैं तो आप कहेंगे ना इस्लामोफोबिया है, ये तो मुस्लिमों से नफरत करते हैं। तो कोई अगर हमें आपके इसलिए मारे कि हम अपनी जो हमारी जो पूजा पद्धति है वो उसको गलत समझते हैं, तो हम उसको अपना तो नहीं मान सकते शोएब जी ना, आप समझ रहे हैं मेरी बात को। कोई आके हमारे हमारी इबादत गाहों को तोड़े और वो कहे कि तुम गलत कर रहे हो, अरे भाई तुमको मानना है तुम गलत कर रहे हो, हमें क्यों बता रहे हो कि हम गलत कर रहे हैं, ठीक है ना।
डेफिनेटली।
तो हम उसको अपना कैसे मान लेंगे? किस कौन सा ऐसा इतिहास है जिसमें जो आक्रांता है, जिसने लोगों को मारा है, उसका इतिहास जो है वो मार खाने वालों का इतिहास बना दिया गया हो? भाई हिटलर ने भी जर्मनी को जोड़ा था, थर्ड राइक से जोड़ा, उसने ऑस्ट्रिया मिला लिया था, चेकोस्लोवाकिया मिला लिया था, पोलैंड मिला लिया था। पोलैंड के लोगों से बोलिए कि जर्मन तो तुम तो जर्मन हो और जर्मनी के लोग तुम्हारा, हिटलर तुम्हारा बड़ा फेमस है। अगर पोलैंड में जाके आप आप हिटलर की तारीफ करेंगे तो उनके लोगों को दुख नहीं होगा।
तो देखिए, हमने जो कहा हमारी धरती पे आप कोई भी आए, हमने तो कभी नहीं कहा कि आपका इबादत का तरीका गलत है। हमसे लोग कहते हैं आप इस्लामोफोबिक बातें करते हैं। मैंने कहा भाई हम लोग कैसे कह देंगे, हम तो कह रहे हैं सब सही है, हम तो खुद भी इस्लाम में विश्वास रखने वाले लोग हैं। वो तो आप जो भाई जब हमने कहा कि एकम सत बहुधा विप्रा वदंती, तो उसमें पैगंबर साहब भी आ गए, उसमें किसी और के देवी देवता भी आ गए, उसमें लॉर्ड जीसस क्राइस्ट भी आ गए, सब आ गए उसमें। वो तो सामने वाला कहता है कि भाई हमको मान रहे हो, बाकी सब बंद कर दो, यहाँ दिक्कत हो जाती है। हम सबको मानते हैं, हम प्रॉफिट की भी उतनी ही एहतराम करते हैं जितना एहतराम हम अपने प्रभु श्री राम का करते हैं। हमें किसी से कोई गुरेज नहीं है, हम अपनी हिस्ट्री को प्रिजर्व करने वाले लोग हैं। बस हमारी कहानी हमारी मिट्टी की कहानी है, हमारी कहानी हमारे जो हमारे यहाँ गॉड का कॉन्सेप्ट भी दूसरे तरीके का है, तो उसी मिट्टी की वजह से हम आपको अपना भाई समझते हैं, हम आपसे कल्चरली जुड़े हुए हैं। आप तुर्की में जाके गले पड़ते हैं और हमसे नफरत करते हैं क्योंकि हम गले लगाते हैं। एक पाकिस्तानी हमसे ये कहता है यार हमें इंडियन ना कहा करो यार, तुम इंडियन कहते हो हमें बड़ा बुरा लगता है, लेकिन वो अर्तुगरल देख रहा है, वो अपना सऊदी अरेबिया से अपना वो अरबी कपड़े पहन रहा है, अरबी अपने आप को दिखाने पे तुला हुआ है, लेकिन अगर हम उसको कहते हैं कि भाई तुम हमारे ही हिस्सा हो, तो वो कहते हैं यार ये ना कहो यार, ये से हमें कष्ट होता है यार, हमको दुख लगता है, हम तुमसे अलग हो चुके हैं।
बिल्कुल,
भाई घर का विभाजन होता है।
इसकी एक एग्जांपल ये भी है कि पाकिस्तान के बहुत से ऐसे सड़, बहुत सी ऐसी सड़कें हैं जहां पे बड़े बड़े फ्लैग लगे हैं तुर्की के, जहां पे बड़े बड़े फ्लैग लगे हैं इवन चाइना के।
अब
और मेरा पाकिस्तान के पॉलिटिशियन से, मेरा पाकिस्तान की पब्लिक से ये सवाल है कि क्या पाकिस्तान की कोई ऐसी सड़क है जहां पे कहीं इंडिया का फ्लैग लगाओ? इसका मतलब है कहीं ना कहीं हम माइंड में ये चीज रखते हैं कि भाई वो हमारे से, हम नफरत को कहीं ना कहीं इन चीजों में देखते हैं। अच्छा, आपने बड़ी जबरदस्त सर बात की, आपने ये बोला कि जो अपनी मिट्टी से जुड़ा होगा, जो अपनी हिस्ट्री से जुड़ा होगा, जो अपनी जड़ जिसकी मजबूत होगी, दरख्त उतना ही तनावर होगा। पाकिस्तान शायद इसी वजह से अपनी आइडेंटिटी क्राइसिस का पाकिस्तान मतलब सामना कर रहा है। इकोनॉमी के हवाले से तो हम क्राइसिस का सामना कर ही रहे हैं और इसके अलावा बहुत से क्राइसिस हैं, लेकिन आइडेंटिटी क्राइसिस भी शायद इसी की एक रीजन है।
इसी क्राइसिस की वजह से बाकी क्राइसिस आ रही है, क्योंकि बाकी क्राइसिस का सोर्स ये है, जड़ ये है। आप इकोनॉमी में फोकस नहीं, जैसे जब आप हमने जब इकोनॉमी शुरू की ना पोस्ट इंडिपेंडेंस, सबसे पहले लैंड रिफॉर्म किया, फिर उसके बाद हमने सोशल रिफॉर्म किए, फिर हमने उसके बाद जो है कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म किए, हमने चीजों को बदला। आप क्या जब आप बदलने जाते थे आपको रोक दिया जाता था किसी चीज के बहाने। लैंड रिफॉर्म किया तो लोग चले गए, बोले नहीं शरिया में जो है लैंड रिफॉर्म नहीं हो सकता, जमींदारों की वैलिडिटी है। तो आप जब जब अपनी आइडेंटिटी आपने कुछ करने की कोशिश की, आपकी मिट्टी से अगर आप जुड़े होते तो आपको दिक्कत नहीं होती। क्योंकि आपने ना जब आपने डिवीजन किया तो आपने कहा इंडिपेंडेंस, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट से हम अलग हो गए, आप कहे हम चौदह अगस्त को आजाद हो गए, ठीक है चलिए भाई आप चौदह अगस्त को आजाद हुए, किस चीज से आजाद हुए आप?
उस आजादी का मतलब आप सिर्फ ब्रिटिशर से आजाद हुए, वो फैक्चुअली गलत है, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने तो आपको सपोर्ट किया, क्योंकि आपने 1945 या 6 में आप जिन्ना साहब ने डायरेक्ट एक्शन डे कहा, उन्होंने कहा अगर हमें पाकिस्तान नहीं मिलेगा, वो पाकिस्तान ब्रिटिशर से नहीं मांग रहे थे, ब्रिटिशर्स तो डिवाइड करने के लिए तैयार बैठे थे, वो पाकिस्तान तो मांग रहे थे इंडियन से, उन्होंने कहा मुसलमानों को अलग जगह दो। तो आप अपनी जड़ तब से खोद रहे थे। आपका भाई मुसलमान होने का हिंदुस्तानी होने से क्या लेना देना है? क्या एक हिंदुस्तानी मुसलमान नहीं हो सकता? क्या भारत में रहने वाला व्यक्ति मुसलमान नहीं हो सकता? क्या अमेरिका में कोई मुसलमान नहीं हो सकता? पोलैंड में कोई मुसलमान नहीं हो सकता? जर्मनी में कोई मुसलमान नहीं हो सकता? मुसलमान होने के लिए क्या ये जरूरी है कि उसका अपना वो, वो लैंड हो? भारत इस्लामिक लैंड नहीं है, भारत एक हिंदुओं का लैंड है। भाई आप कजाकिस्तान, मैं ना सेंट्रल सेंट्रल एशिया में भी रहा हूं और यूरोप में भी रहा हूं। मैं कजाकिस्तान गया, मेरी दोस्त ने बोला यहाँ पे सत्तर परसेंट से पचहत्तर परसेंट लोग मुसलमान हैं, मगर ये कजाक लैंड है। और अभी मैं आपको कजाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन कहिएगा शोएब भाई, तो मैं आपको पढ़ के दो मिनट में सुना दूंगा कि भाई ये जो कजाकिस्तान के लोग हैं वो अपने बारे में क्या कहते हैं। वो वो जबकि 70 टू 75 परसेंट पॉपुलेशन उनकी मुसलमान है। सुनिए उनका कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, the constitution of Kazakhstan. We the people of Kazakhstan united by a common historic fate, creating a state on the indigenous Kazakh land. जरा आप मुझे ये बताइए पाकिस्तान का इंडिजीनियस कौन है? पाकिस्तान के इंडिजीनियस लोग कौन हैं? वो आपको मैं टर्की का भी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ के सुना देता हूं, चूंकि भाई चले हम लोग तो गलत है, आप तुर्की से सीख ले।
बिल्कुल
आप तुर्की का कॉन्स्टिट्यूशन, आप इजिप्ट का कहेंगे, मैं इजिप्ट का कॉन्स्टिट्यूशन आपको सुना दूंगा।
ऐसा ही है। देखें ये बिल्कुल ये सब चीजें हैं।
टर्की का कॉन्स्टिट्यूशन जी बोलिए।
देखिए आपसे बात करने का मकसद ही ये है कि चाहे दस लोग हमें सुने, बीस लोग सुने या सौ लोग सुने, कहीं ना कहीं जो हमारी हिस्ट्री है वो हिस्ट्री जिसे हम खो चुके हैं, जिसे मानने को तैयार नहीं है, इवन अगर वो बताई जाती है तो शायद हमें गुस्सा आता है कि भाई ये तो हमारी हिस्ट्री है ही नहीं, तो उस हिस्ट्री के साथ हम जुड़े। मैं पर्सनली ये समझता हूँ जब तक हम अपने पास्ट को, जब तक हम, मैं ये कहता हूँ जब तक हम सच को एक्सेप्ट नहीं कर लेते तब तक हम बेहतरी की तरफ नहीं जा सकते। सर हिस्ट्री के हवाले से बात की, डेफिनेटली बहुत इंस्पायरिंग बात की आपने, बहुत सी ऐसी बातें की जो कि शायद पहले मैं नहीं जानता था। अब अगर हम बात करते हैं इंडिया और यूएस के रिलेशंस को लेके, अगर अभी फ्यूचर में जो रिलेशन होने वाले हैं और प्रेजेंट में जो आजकल खबरें चल रही हैं, उन्होंने जॉइंट स्टेटमेंट दी कि भाई पाकिस्तान के हवाले से कि जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है इसको कंट्रोल किया जाए, अदरवाइज अब बातें ये भी चल रही हैं एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में दोबारा भी जा सकता है, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन आप एज ए लॉयर, आप एज ए एक एनालिस्ट क्या इस चीज को कैसे देखते हैं?
नहीं, ये देखिए, मैंने वो जो ज्वाइंट स्टेटमेंट का पैराग्राफ नंबर 32 है जिसकी आप बात कर रहे हैं, वहां पे ये नहीं लिखा है कि हम इनको डालेंगे।
नहीं, खबर ऐसी चल रही है पाकिस्तान में, इवन खबर चल रही है।
उसमें चार चीजें डिमांड, वो जो जिन लोगों ने पढ़ा है उसको पढ़ के कुछ और वो हवा बना रहे हैं, वो एग्जैक्टली ऐसा है नहीं, वो कोई डालने की बात नहीं हो रही है। उन्होंने ये कहा, अगर आप कहेंगे तो मैं आपको वो भी पढ़ के सुना दूंगा जिस जहां पे ये बात लिखी गई है, जिस, जिसका जिसका आप लोग हवाला दे रहे हैं, वहां ये बात नहीं लिखी है। उसके पैराग्राफ नंबर 32 को अगर आप पढ़ेंगे ना, तो उस 32 में सिर्फ इतना लिखा है कि भाई पाकिस्तान को चार चीजें करनी है। वो चार चीजें क्या है? नंबर वन कि टेररिज्म को, लीजिए मैं पढ़ ही देता हूं, ये जो जो जहां से ये न्यूज बन रही है, the United States and India stand together to counter global terrorism and unequivocally condemn terrorism and violent extremism in all its forms and manifestation. President Biden and Prime Minister Modi reiterated the call for concerted action against all UN-listed terrorist groups, including Al-Qaeda, ISIS, Daesh, Lashkar-e-Taiba, Jaish-e-Mohammed, and Hizbul Mujahideen. They strongly condemned cross-border terrorism, the use of terrorist proxies, and called on Pakistan to take immediate action to ensure that no territory under its control is used for launching terrorist attacks. They called for the perpetrators of 26/11 and Mumbai and Pathankot attacks to be brought to justice. They noted that with the blah, blah, blah. जो ये जो आपका पॉइंट है वो यहाँ है। They welcome the cooperation between our two governments on counter terrorism designation and homeland security cooperation, including in intelligence sharing and law enforcement cooperation, and called upon the Financial Action Task Force, FATF, to undertake further work identifying how to improve global implementation of its standards to combat terrorism and money laundering.
अच्छा,
ये है, उन्होंने कहा कि हम FATF को मजबूत करेंगे, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, सारी दुनिया के लिए, कि वो मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को कंट्रोल करे। लोगों ने इसको ये हवा बना दी कि डाल देंगे डाल देंगे। That's not the news.
जबरदस्त। अच्छा, इसमें एक चीज ये भी शायद कही गई है कि इंडिया और यूएस के साथ मिलके आप काउंटर टेररिज्म के ऊपर काम कर सकते हैं, आप जो उनसे मतलब इस तरीके से, लेकिन हमें यहाँ पे ये क्यों बता दिया गया या कह दिया गया कि जी ये पाकिस्तान पे इल्जाम लगाया जा रहा है कि टेररिज्म के हवाले से पाकिस्तान के ऊपर, जबकि जो आपने बोला है उसमें तो एक लाइन ये भी है कि भाई मिलके काम करते हैं।
Yes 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 बिल्कुल है। नहीं, चूंकि पाकिस्तान का नाम लेके ये कहा गया है कि वो अपनी जमीन किसी भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट में न यूज करे, और 26/11 और पठानकोट के जो जो क्रिमिनल्स हैं उनको वो उनको, उनको वो प्रोसिक्यूट करे, सजा दिलवाए। ये काम तो बहुत आसान है, पाकिस्तान को करने में क्या दिक्कत है, मुझे समझ ही में नहीं आती है यार।
ये तो कोई भी भाई, कोई भी किसी को भी मारा हो, वो तो हत्यारा है इंसानियत का, आप उसको प्रोसिक्यूट करें। ऐसे लोगों का समाज में क्या स्थान है? कोई स्थान नहीं है। तो ये पाकिस्तान के अगेंस्ट में तो बात की नहीं गई है, वो तो पाकिस्तान से कह रहे कोऑपरेट कीजिए, हमारे साथ ज्वाइन हो जाइए। अगर आपका ये कहना है कि नहीं हम टेररिज्म करेंगे और आप हमको टेररिज्म करने से रोक रहे हो इसलिए आप हमारे अगेंस्ट में हो, तो बात ही नहीं है। वो तो कह रहे हैं आप क्या टेररिस्ट हैं, उन पर एक्शन लीजिए और हमारे साथ खड़े हो जाइए। आप कह रहे नहीं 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 हम टेररिज्म करते रहेंगे, हम आपके साथ नहीं खड़े होंगे। आपको तो कहना चाहिए we welcome this statement because we are fighting against terrorism and we don't support terrorism in all its form and manifestation. खत्म है, आप अमेरिका और इंडिया के साथ खड़े हो गए।
हाँ बिल्कुल, बल्कि आप अपने आप को ये कहें, हम ये कहें कि भाई हम अमेरिका और इंडिया के साथ खड़े हैं ये टेररिज्म को खत्म करने के लिए, और आप ऐस इस तरीके से हमारा एक बड़ा अच्छा ग्रुप बन सकता है। मतलब यह है कि इस मामले में एक हम मिलके काम कर सकते हैं, लेकिन शायद कुछ लोग करना नहीं चाहते, जिसकी वजह से ये स्टेटमेंट सामने आती है। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, इंडिया का मिशन मून के बारे में आजकल खबर चल रही है कि जी दोबारा से रेडी है मिशन मून के लिए इंडिया, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर? जब पहले एक दफा मिशन किया गया उसके ऊपर जब थोड़ा सा इंडिया में जो खबर चली और फिर पाकिस्तान में उसके ऊपर ये कहा गया जी देखें वो मून पे जाने के लिए गए हैं लेकिन नाकाम हो गए हैं, बड़ी मीम्स वगैरह बनाई गई, आप भी इस चीज से वाकिफ होंगे। अब इंडिया बहुत तेजी से अपने मिशन पूरे करता नजर आ रहा है, इवन इंडिया और यूएस मिलके ये चीजें करते नजर आ रहे हैं।
जी बिल्कुल, आर्टेमिस एकॉर्ड साइन हुआ है जो इंडिया और यूएस मिलकर के स्पेस एकॉर्ड करेंगे, वो under the outer space treaty of 1962। देखिए ऐसा है शोएब, अगर आप अपने आप को पंजाबी मानते हैं, लस्सी पीते हैं आप? दिन में कितनी बार लस्सी पी लेते हैं आप, एक या दो बार?
जब अपना विलेज में होता हूँ, अपने घर में होता हूँ फिर तो डेली पीता हूँ, अदरवाइज अदरवाइज लाहौर, हाँ लाहौर में होता हूँ तो मोस्टली फिर मतलब जब कभी कहीं से आए या कभी हम स्पेशल नाश्ते के लिए जाते हैं किसी मार्केट में तो फिर लस्सी पीते हैं, अदरवाइज इतना नहीं पी जाती।
या चलें घर में होते हैं, घर में, अच्छा खैर चल, तो मगर लस्सी है ना, अब लस्सी इंडियन है पाकिस्तानी है, कैसे डिटरमाइन होगा बताइए?
<laughs>
उन्नीस सौ सैंतालीस तक इंडियन थी, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तानी हो गई। <laughs> लस्सी तो हम लोगों की है ना। तो देखिए ऐसा है चौधरी साहब कि इसरो भी आपका ये मानने की बात है ना, लाल किला और ताजमहल हिंदुस्तान में आप उसको अपना मानते हैं ना, आप सिर्फ मुगलों से जुड़ रहे हैं भाई।
बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
आपके सारे जो बड़े बड़े विद्वान हैं, मैंने सुना है वो कह रहे हैं भाई हमने ताजमहल बनाया, हमने लाल किला बनाया, मान लेते हैं बहुत बढ़िया बात है, लाल किला और ताजमहल से बढ़िया कुछ बना ही नहीं आज तक जीवन में, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, बहुत बढ़िया है। अगर मानने की बात है, मुगलों को मान रहे हैं, सेंट्रल एशिया से आए आपको, तो वो आपकी ना लैंग्वेज है, ना आपका वहां पे लेना देना है, ना वो आपको वीजा देते हैं। हम आपको कह रहे हैं आप हमारे हो, अगर आप मान लो तो इसरो की सक्सेस आपकी सक्सेस हो, ठीक है ना।
वो हो हो।
क्योंकि देखिए वो तो हो रहा होगा किसी साउथ इंडिया के किसी पार्ट में, मैं तो नॉर्थ इंडिया हिंदी स्पीकिंग वाला हूं, मेरा क्या लेना देना है भाई, लेकिन मानने से होता है ना। तो आपसे हम ये क्या कह रहे हैं शोएब जी, हम तो पाकिस्तान के लोगों से हाथ जोड़ के ये विनम्र निवेदन कर रहे हैं कि भाई ताजमहल आपका, लाल किला आपका, तो हमारे दूसरों चीज को भी तो अपना लीजिए। हम तो उसको भी अपनाइए, बाकी उसको अपनाने के लिए बाकियों को क्या छोड़ना जरूरी है? हमें भी अपना लीजिए। हमारे जो पुराने तंजावुर के बड़े बड़े जो आर्किटेक्चर है वो मंदिर थे, अब क्या करें, उस समय वही सब बनते थे। हम्पी की जो हमारी सिविलाइजेशन है या ये मोहनजोदाड़ो में जो है, वो सब आप ही का अपना के तो देखें। सिर्फ लाल लाल किला और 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 उसको देख, कोई भी पाकिस्तानी बोलता है मैं आऊंगा लाल किला देखने जाऊंगा या सॉरी ताजमहल देखने जाऊंगा, भाई और जगह भी तो देख ले, वो भी आप ही के पूर्वज थे, वो भी आप ही के ही मिट्टी के लोग थे। तो जब आप तुर्की के दुख में शामिल होते हैं और तुर्की के खुशियों में शामिल होते हैं, आपको अच्छा लगता है, भले वो तुर्क हों, और तुगरल से आपको खुशी होती है। उसी तरीके से अगर आप जुड़ जाएंगे, खाली अपनी मिट्टी से जुड़ जाएंगे, तो ये नहीं कहेंगे कि आपका इसरो, फिर आप ये कहेंगे हमारा इसरो, और आपको भी उतनी ही खुशी होगी जितनी खुशी हमें होगी। वरना हमारा क्या लेना देना, कोई साइंटिस्ट होगा भाई मेरा ना रिलेटिव है ना मैं जानता हूं उसको। बात तो कलेक्टिव आइडेंटिटी की है ना कि हम अपने आप को इंडियन कह रहे हैं तो हम खुश हो रहे हैं, और हम तो आपको भी कल्चरली इंडियन कहते हैं। हम ये नहीं कह रहे आप पॉलिटिकल छोड़ दीजिए, हम पाकिस्तान की पॉलिटिकल डिवीजन भारत से एक्सेप्ट करते हैं। हम कह रहे हैं कल्चरली क्यों अलग होना बाबा। कल्चरली आप लस्सी पी करके क्या बोलोगे कि यार ये पाकिस्तानी लस्सी है, इंडियन लस्सी लस्सी नहीं है, वो जहर है। भाई ये तो समझ ही नहीं आ रहा ना। आप अपने पॉलिटिकल रिश्ते तोड़ सकते हैं हमसे।
ठीक है,
चौधरी सरनेम का क्या कीजिएगा? चौधरी हमारे यहाँ पाए जाते हैं। चौधरी मैंने आज तक नहीं सुना किसी सेंट्रल एशिया का नाम चौधरी हो, किसी अरबिक का नाम मैंने चौधरी नहीं सुना है। ये तो हमने यही सुना है हमारे हरियाणा में और पंजाब में और इधर हिमाचल में चलते चौधरी हमारे यहाँ।
बिल्कुल। और ये मुझे बहुत से कमेंट्स भी आते हैं कि भाई ये चौधरी जो कास्ट है ये मुसलमानों की कब से हुई ये बताई जाए। बहुत सी ऐसी चीजें आती हैं, हम इन चीजों के ऊपर बिल्कुल ये हमने जब स्टडी करते हैं, हिस्ट्री को देखते हैं, तो बहुत सी चीजें हमें समझने को मिलती हैं, सामने आती हैं। शायद इसी वजह से फिर हमारा तजस्सुस, हमारा इंटरेस्ट बढ़ता है कि हम बात करें आप जैसे लोगों से, हम जहां पे जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई हैं उन्हें क्लियर करें। सर मुझे ये बताएं, आपने जो बात की है मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट इससे एग्री करता हूं, बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, लेकिन यही सोच क्या मोस्टली इंडियंस की है? अगर बात करें, मतलब मैं इसे इस सारे सवाल को सादा इस तरीके से करता हूं कि कितने परसेंट लोग आपके ख्याल से इंडियंस ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ रिलेशन बेहतर हो?
किस फॉर्म में?
मतलब जो जो आपने बात की है कि भाई ठीक है, आप
इस फॉर्म में अगर शोएब अगर पाकिस्तान शोएब चौधरी है तो हंड्रेड परसेंट इंडियन चाहते कि यही हमारी इनके साथ दोस्ती हो, लेकिन अगर पाकिस्तानी हाफिज सईद है तो एक भी नहीं चाहेगा। पाकिस्तान कौन है ये तो बताइए हमें। शोएब चौधरी तो हमारा है, लेकिन क्या हाफिज सईद साहब को हम अपना कह लें? आप बताइए ना, छब्बीस ग्यारह में हमारे गोली, आप पाकिस्तानी भी उसको अपना, आपके परिवार में कोई पाकिस्तानी आके नुकसान पहुंचा दे, आप उसको अपना मानेंगे? नहीं मानेंगे। अगर शोएब चौधरी है, आरजू मैम है, फखर साहब है, रिबाहा जी हैं, ये लोग और जितने भी मेरे छोटे यू भाई से बहन समान यूट्यूबर है, ये लोग तो अगर है, ये हमारा परिवार है भाई। अरे आप रखिए ना पाकिस्तान को, चलाइए अपने लॉ के हिसाब से, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, कौन मना कर रहा है? लेकिन अगर हम ये कह रहे हैं कि भाई यही हमारा इतिहास है, हम तो इतना करें अपने इतिहास से जुड़ जाइए, हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, आप खुशी नहीं है और आप भी खुश रहेंगे। तो अगर पाकिस्तान शोएब चौधरी है तो हंड्रेड परसेंट इंडियन चाहता है कि हम एक हों। वो आपको भाई कहने को तैयार है, गले लगाने को तैयार है, आप बोल के तो देखे यार, वो लगाता है। बल्कि अगर पाकिस्तानी आप ऐसे हैं जो कि हमको मारना चाहते हैं तो फिर हम कैसे आपको अपना कहें?
जबरदस्त,
आप बताइए किस पाकिस्तान की आप बात कर रहे हैं?
ऐसा ही है। देखें, मैं यहाँ पे पाकिस्तानी जो मुझे देखते हैं, इवन मुझे जब मिलते हैं, बड़े बड़े जर्नलिस्ट जब मिलते हैं, तो ये कहते हैं कि आपके काम, मेरे काम से अगर एतराज करते हैं तो वहां पे आज ये अभिषेक साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनकी बातें अगर वो पाकिस्तानी जर्नलिस्ट सुन रहे हैं या पाकिस्तानी पब्लिक से कुछ लोग सुन रहे हैं, तो कहना चाहूंगा कि बताएं भाई इसमें क्या गलत बोल रहे हैं वो। वो तो ये कहते हैं हम पीस चाहते हैं, आप कहते हो कि वो इंडिया रिलेशन बेहतर नहीं चाहता। और बड़ी चीज ये, मैं ये सवाल देखने वालों के लिए करना चाहता हूं, इंडिया के लिए, इंडियन से भी जो लोग देख रहे हैं उन्हें भी करना चाहता हूं, क्या आप अभिषेक सर की सोच से एग्री करते हैं? क्या अगर हमारे जैसे पाकिस्तानी हो तो आप रिलेशन बेहतर चाहेंगे, या अगर जो दूसरे नाम उन्होंने लिए हैं वैसे पाकिस्तानी डेफिनेटली ऐसा रिलेशन नहीं कोई चाहेगा। लेकिन पाकिस्तानियों से सवाल है कि क्या किसी की अगर जान जाती है, कहीं भी पाकिस्तान में भी अगर जान जाती है और आपको लगता है या आपको पता है कि इस इंसान की या इस कंट्री की वजह से आपकी जान गई, आपके पाकिस्तानियों को दुख हुआ या पे आपके पाकिस्तानियों पे परेशानी आई, तो कोई चाहेगा कि आपके साथ रिलेशन बेहतर करे? और आज के दौर में मैं ये बिल्कुल क्लियरली कहता हूं कि आज के दौर में जरूरत किसको है रिलेशन बेहतर करने की, ये हमें अपने दिमाग को खोल के सोचना पड़ेगा, बिल्कुल बिल्कुल एक सामने विजन रख के सोचना पड़ेगा कि आज के दौर में इंडिया रिलेशन अगर रिलेशन बेहतर करने की बात ही सिर्फ करता है, जो कि वो अक्सर करता रहता है, पाकिस्तान की तरफ से भी बात की जाती है, लेकिन ये सोचने वाली बात है कि ज्यादा जरूरत किसको है। सर बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, लेकिन लास्ट में आप क्योंकि वकील हैं तो आपसे एक सवाल करना चाहूंगा, यूनिफॉर्म सिविल कोड के हवाले से बहुत सी बातें हैं, मतलब वैसे तो ये आपका इंटरनल मैटर है, लेकिन मैं चाहूंगा एज ए सोशल एक्टिविस्ट ये जानना चाहूंगा, एज ए स्टूडेंट ये समझना चाहूंगा कि uniform civil code in India क्या इक्वालिटी की बुनियाद पर, मतलब यह है कि इक्वालिटी की बेस रखी जा रही है, क्या इक्वालिटी को प्रमोट करने के लिए किया जा रहा है?
देखिए शोएब जी, ये जो मैन मेड लॉज होते हैं ना, लॉज दो तरह के क्या, डिवाइन जो भगवान ने दिया, अल्लाह ने दिए, दूसरे मैन मेड लॉज। मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, यही बता दीजिए, जो मैन मेड लॉज है वो ये कहता है कि every human is equal and born free. क्या डिवाइन लॉ ऐसा कहते हैं? हर इंसान को बराबर तो नहीं कहते ना। तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि आप जो ये हमारे यहाँ ये जो आ रहा है, क्या नाम है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये सबके लिए एक समानता लाएगा, सब एक तरीके से ट्रीट होंगे और प्रोग्रेसिव होंगे। देखिए लॉज का काम क्या है? लॉज का काम आपकी शिनाख्त बनाना नहीं होता, शिनाख्त आपकी उस धरती के हिस्ट्री से होती है। लॉज का काम होता है आपको प्रोग्रेसिव बनाना, आपके जीवन को अच्छा बनाना, आपके जीवन में सहूलियतें लाना और जो आपकी सोच है उसको आगे बढ़ाना, ठीक है ना। यही पर्पज है लॉ का कि आप अपने जीवन में सहूलियतें पाएं। तो अगर कोई ऐसा लॉ है, अब जैसे हम मुसलमानों के लिए मुसलमान का लॉ, और हिंदुओं के लिए हिंदू का लॉ, सिख के लिए सिख का लॉ, तो फिर हिंदुस्तान कब बनेगा, भारत कब बनेगा? ये तो फिर हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब अपना अपना घर में पकड़ के बैठ जाएंगे कि ये मुसलमान का इलाका है, ये हिंदू का इलाका है, ये उसका इलाका, भारत कब बनेगा? लॉ सबके लिए समान होंगे, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख ईसाई हो, सब एक ही भारत माँ के बच्चे हैं। जितना मेरा अधिकार है उतना ही शोएब चौधरी जी का अधिकार है जो भारतीय है, वो कोई और जो भी कास्ट के हो, जो भी रिलीजन के हो, वो सब भारत माँ के बच्चे, सब बराबर है। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड औरतों को उनका हक दिलाएगा और मर्दों को उनका हक दिलाएगा। और जो बहुत सी ऐसी समस्याएं होती है, जैसे मान लीजिए किसी मुसलमान ने हिंदू से शादी कर ली, हिंदू ने मुसलमान ने शादी कर दी, अब रिलीजियसली तो ये लॉ तो नहीं हो सकते, रिलीजियसली तो ये शादियां वैलिड नहीं है, लेकिन मैन मेड लॉ ने इनको वैलिड कर दिया है कि अब भाई प्यार किसी को किसी से हो सकता है, भाई इसमें जात वात का क्या लेना देना है। आप, आप इतना अच्छा काम करते हैं, आपको देखे कोई भी लड़की आपके ऊपर फैन हो जाएगी, भाई वो थोड़े देखेंगे कि आपका धर्म क्या है, आपका ये क्या है। आप समझ रहे हैं, लोग प्यार एक लोगों की पर्सनालिटी से करते हैं, धर्म और मजहब से नहीं करते हैं। तो उसमें फिर उनको भी फ्रीडम होना चाहिए कि वो आए, मिले, अपना परिवार, अपनी जिंदगी साठ सत्तर साल की खुशियों से बिताए। So uniform is uniform civil code is a must, it is going to do good for everyone, Hindu, Muslim, Sikh, ईसाई, सबको इंडियन बनाएगा। हम।